एक बार घने जंगल के पास एक गाव था. वहाँ एक शरारती बंदर अपने दोस्तों के साथ रहता था. ये सभी बंदर बहुत खुशी से रहते थे और पेडों पर बहुत उचल कूद करते थे. एक आदमी इन पेडों की रखवाली करता था. बंदर इन पेडों से फल खाते और उस आदमी से बच कर रहते थे. जब यह आदमी पेडों के नीचे सोता तो यह शरारती बंदर उसे बहुत तंग करता था. वह उस पर पत्ते फेंकता था और उसे जगाने के लिए कई और प्रयास करता था. बंदरों की इस हरकत से वह आदमी अपनी नीचे उठ जाता था और उन्हें वहां से भगा देता था. मगर यह बंदर हमेशा बच कर ही रहते थे. एक बार उस शरारती बंदर ने सोचा कि हमेशा इन पेडों पर ही क्यों रहा जाए? हम पास के गाव में क्यों नहीं जाते? जैसे ही उसके दिमाग में यह खयाल आया, वह बंदर उस गाव में चला गया. और देखा कि सुबह के समय गाव वाले तो घर से निकल कर काम पर जाते हैं. और उसने उन खाली घरों में प्रवेश किया और जो भी खाना पड़ा हुआ था उसे खाना शुरू किया. उसने उस घर में बहुत हल्ला मचाया. अरे वा, ये घर तो बिल्कुल खाली है, यहां तो मुझ पर नजर रखने वाला कोई भी नहीं है. ये घर तो उस जंगल से कई बहतर है. मुझे अपने दोस्तों को जाकर ये बताना चाहिए और उन्हें भी ये दिखाना चाहिए. बंदर जल्दी से अपने दोस्तों के पास गया. अरे दोस्तों, तुम यहां पेडों पर कब तक रहोगे? पास ही में एक गाव है, जहां पर सुबह के समय घर खाली रहते हैं. सभी गाव वाले सुबह से लेकर शाम तक बाहर काम पर जाते हैं. और जब तक वह घर पर नहीं आते, हम उस घर में बहुत मज़ा कर सकते हैं. और जो हमें चाहिए, वह खा भी सकते हैं. अरे वाह, क्या हम वह सब कर सकते हैं जो हमें करना है? हम कुछ भी खा सकते हैं क्या? हाँ हाँ, अरे तुम चलो तु फिर देखना जैसे ही उस शरारती बंदर ने अपने सभी दोस्तों को यह बताया सभी उसके पीछे-पीछे उस गाव में चले गए उसी समय सभी गाव वाले काम के लिए निकल रहे थे वह बंदर उस गाव में अकेले थे और उन पर नजर रखने वाला उस गाव में कोई भी नहीं था चलो दोस्तों, अब घरों में चलते हैं उस शरारती बंदर के पीछे-पीछे सारे बंदरों ने घरों में प्रवेश किया उन्हें जो मन चाहा वह खाया और घरों में बहुत हल्ला मचाया फिर थोड़ी देर बाद गाव वालों का घर लोटने का समय हो गया घर की हालत देखकर वह दंग रह गये और बहुत परेशान होने लगे कि ऐसा सब किसने किया है फिर क्या उन्हें तो पता ही नहीं था यह सब किसने किया है और रोज की तरह वे अपने काम पर चले गए ये बंदर उनके जाने के बाद घरों में चले जाते जो उन्हें मन करता, वह खाते और चीजें इधर उधर फेंकते, उन्होंने घर में बहुत उचलकूद की फिर एक दिन रामू नाम के एक बच्चे ने उन बंदरों को घर में घुसते देखा क्योंकि बंदर बहुत सारे थे वह डर गया और एक गुप्त जगह में जाकर छुप गया जैसे ही ये बंदर घर से बाहर निकले, रामू बाहर आया और उसने गांव वालों को आते देखा वह सब चर्चा कर रहे थे कि उनके घर की ऐसी हालत किसने की है रामू ने उनकी बातें सुनी सभी सुनो, मुझे पता है कि कौन हमारे घरों में घुस रहा है बताओ रामू, तुमने देखा क्या उन्हें हाँ, मैंने बंदरों का एक जुंड देखा, जो आपके जाने के बाद घरों में घुस जाते हैं और फिर कितना हल्ला मचाते हैं मगर क्योंकि मैं अकेला था, तो डर कर छुप गया रामू, क्या यह सच है? हाँ, अगर आप चाहें तो मैं आपको उन बंदरों के जुंड को दिखा सकता हूँ मुझे पता है कि वह किस समय पर आते हैं कल सुबह आप सब मेरे पास आए मैं आपको दिखाऊंगा, वह बंदरों का जुंड अगले दिन कुछ गाम वाले रामू के पास गए और फिर उसे चलने को कहा अरे रुकिये, ऐसे नहीं हमें उन बंदरों से चिपना होगा फिर सारे गाम वाले पेड़ों के पीछे चिप गए तब ही बंदरों का जुंड हल्ला करते हुए गाम में घुसा देखो, आपको मेरी बात पर भरोसा नहीं हो रहा था ना? आपने देखा उन बंदरों को? हाँ हाँ रामू, तुम सही कह रहे हो रामू के साथ सभी गाम वाले वहाँ पर खड़े रहे और उन बंदरों को गाम में आते देखा उन्होंने एक बड़ा लाल मुह वाला बंदर देखा जो उन सभी बंदरों को अपने साथ लेकर आ रहा था उन्होंने देखा कि यह बंदर कैसे उनके घरों में घुस रहा है और मजे से मूंग फली खा रहा है बाकी बंदर घर की चीजें इधर उधर फेक रहे हैं और बहुत हल्ला मचा रहे हैं सभी ने सोचा उनको तो रोकना पड़ेगा फिर उनमें से एक रमेश नाम के गाम वाले ने कहा देखो, सभी सुनो, मेरे पास एक उपाय है अगर हम ऐसा करेंगे तो बंदरों के सर्दार को पकड़ सकते हैं और जब हम उसे पकड़ लेंगे तो बाकी बंदर डर के यहां कभी वापस नहीं आएंगे हाँ हाँ, रमेश बताओ, क्या है उपाय, हम तो इन बंदरों से बहुत परेशान हो गए हैं आप सभी जाएए और मुझे पतली गर्दन वाले दो मटके मुंगफली से भर कर ला कर दीजिए गामवाले ने रमेश की बात मानी और उसे दो पतली गर्दन वाले मुंगफली से भरे मटके ला कर दीए रमेश ने उन मटकों को लिया और कहा कि हमें इन्हें ऐसी जगह पर रखना है जहां बंदर इसे देख सके और जैसे ही बंदर गाव में आएंगे हमें दूर रहकर यह सब देखना पड़ेगा जैसा कि रमेश ने कहा सारे गाव वाले वहां से चले गए और अगले दिन सभी रमेश के साथ आए और दूर से उन बंदरों को देखने लगे रोज की तरह बंदरों की जुन्ड ने बहुत हला मचाया वह शरारती बंदरों का सरदार बाहर खड़ा था और उसने वो दो मटके देखे वह उन मटकों के पास गया और देखा कि उन मटकियों में तो मूंगफली रखी हुई है उस बंदर ने मटके में अपना हाथ डाला उसने अपना हाथ मूंगफली से भर लिया था और क्योंकि उस मटके की गर्दन बहुत पतली थी, उसने अपना हाथ बाहर निकालने की बहुत कोशिश की, मगर निकाल ना सका. इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें हमेशा सही काम करना चाहिए, लालत से बचना चाहिए और दूसरों का सम्मान करना चाहिए.